सो गाइस कल शौमी ने अपना सब ब्रैंड का फोन लाँच कर दिया है जो की है Poco F1 एंड फोन की प्राइजिंग जो है वो काफी किलर है Snapdragon 845, 6GB RAM, 64GB internal storage आपको सिर्फ 21,000 में मिल जाता है बट मैं बात करूँगा उसके launcher के बारे में जो की है Poco launcher यह launcher आप अपने किसी भी Xiaomi के फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं तो मेरे पास जो फोन है वो है Redmi 4 मैं पोको launcher को यूस कर रहा हूँ तो मैं बता हूँगा कि आप अपने Xiaomi के फोन में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस करना एंड नाओ लेट से स्टार्ट तो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको पोको launcher का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में आप उसे डाउनलोड कर लीजे and simply आप उसे install कर लीजे as a system launcher system launcher install होगा आपके Xiaomi के फोन में बट इसे आप अगर install करेंगे तो वहाँ पर आपका जो launcher है वो upgrade हो जाएगा and देख सकते हैं मेरा launcher install करने के बाद ही यहाँ पर आप देख सकते हैं आइकन जो है वो यहाँ पर change हो गया and even यहाँ पर आपको app draw मिलता है जैसा कि आपको pixel phone में मिलता है उसी तरह का कुछ आपको app draw दिया है Xiaomi ने and नीचे में आपको search apps का option मिल जाता है जो कि यहाँ पर काफी cool लग रहा है देखने में और जो app draw है वो भी यहाँ पर काफी pixel 2 की तरह ही लग रहा है pixel 2 launcher की तरह ही और यहाँ पर आपको feature मिल जाता है 3D touch का जब भी आप long touch करते हैं उस app पे तो वहाँ पर आपको shortcut बताता है उस app के कि यहाँ पर आपको जो shortcut है आप वहाँ पर उसे use कर सकते हैं जिस तरह से आपको pixel launcher में feature मिलता है या फिर stock android के phone में feature मिलता है तो उसी तरह का Xiaomi ने यहाँ पर कुछ implement करने की कोशिश की है Poco launcher के साथ और Poco launcher यहाँ पर काफी अच्छा लग रहा है दिखने में क्योंकि यहाँ पर आपको app draw मिल जाता है पहले शौमी के MIUI में वहाँ पर आपको app draw नहीं मिलता है अगर आप चाहते है app draw इंस्टाल करना त तो आप इसे install कर सकते बिल्कुल pixel की तरह ही लगेगा so guys यह ता एक छोटा सा वीडियो like कर दीजिए मैं मिलता अगले वीडियो में बाई बाई